वक्तुम अर्हस्य अशेषेण दिव्या ही आत्मविभूतय याभिर्विभूतिभिर्लोकान इमांस्त्वं व्याप्य तिष्ठसि। नमस्कार मित्रों। मित्रों, ये जो श्लोक है भगवद गीता के दसवें अध्याय का सोलहवां श्लोक है, जिसे हम आज गहराई से समझेंगे। तो आइए सबसे पहले इसके अर्थ को समझते हैं। तो जो श्लोक है वो कहता है, वक्तुम अर्हस्य अशेषेण, अर्थात बोलने के लिए कृपया करें पूर्णता से, दिव्या ही आत्मा विभूतय, अर्थात स्वयं की ही दिव्य ऐश्वर्य के विषय में, याभिर्विभूतिभिर्लोकान, अर्थात जिस ऐश्वर्य द्वारा लोक में इमांस्त्वम व्याप्य तिष्ठसि, अर्थात यहाँ आप व्याप्त होकर बैठते हो। तो यहाँ पर इस श्लोक में अर्जुन अब श्री कृष्ण से कह रहे हैं कि मैं आपसे और जानना चाहता हूँ आपके ऐश्वर्य के बारे में। तो वो कह रहे हैं कि आप कृपया मुझे अपने ऐश्वर्य के विषय में और बताएं और ये समझाएं कि आप किस प्रकार से इस इस संपूर्ण सृष्टि में व्याप्त होकर बैठे हुए हैं। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि किस प्रकार से अर्जुन का जो मनोभाव है उसमें परिवर्तन हो चुका है। आप यदि गीता के आरंभ में देखें तो उस समय पर अर्जुन एक संशय में होते हैं और वे प्रश्न इस प्रकार से कर रहे होते हैं जहाँ पर कि उनका विश्वास नहीं होता है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि उनका विश्वास जो है वह अब बढ़ चुका है और क्योंकि उनका विश्वास अब बढ़ चुका है तो वह अब श्री कृष्ण से और प्रश्न कर रहे हैं कि आप मुझे अपने ऐश्वर्य के विषय में और बताएं। तो ये जो स्थिति होती है ये सभी भक्तों के साथ में होती है। जब व्यक्ति आत्मज्ञान की ओर प्रगति करना आरंभ करता है तो आरंभ में व्यक्ति के मन में संशय होता है, वह ज्ञान में थोड़ा न्यून होता है तो उसका ज्ञान उतना प्रबल नहीं होता, तो इस कारण से उसके मन में एक संशय होता है कि क्या दिव्यता वास्तव में है या दिव्यता वास्तव में नहीं है। किंतु जैसे जैसे वह आत्मज्ञान की ओर प्रगति करता है, जैसे जैसे वह आध्यात्म के मार्ग में बढ़ता है आगे, तो उसको दिव्य के विषय को लेकर प्रमाण मिलने लगते हैं और ये जो प्रमाण होते हैं ये प्रत्यक्ष प्राप्त होते हैं। जब व्यक्ति श्रद्धा के साथ में आत्मज्ञान प्राप्त करने का प्रयास करता है तो ईश्वर के प्रमाण मिलते हैं, किंतु वह ऐसे प्रमाण होते हैं जो कि बहुत ही व्यक्तिगत होते हैं, वह सार्वजनिक नहीं होते हैं। अर्थात किसी एक व्यक्ति को यदि उसका प्रमाण मिल रहा है तो इसका अर्थ ये नहीं है कि वह प्रमाण फिर किसी दूसरे व्यक्ति को भी मिल जाएगा, केवल उसी व्यक्ति को मिलता है जो प्रयास करता है। तो श्री कृष्ण भी कह चुके हैं कि यदि तुम श्रद्धा के साथ मुझे प्राप्त करने का प्रयास करोगे तो तुम्हें मैं ज्ञान प्रदान करूंगा अपने विषय में। किंतु वो ये भी कहते हैं कि मैं अज्ञानियों के लिए योग माया के द्वारा छिपा हुआ हूँ। तो यही स्थिति होती है वास्तव में कि व्यक्ति जब अज्ञानी होता है तो उसको ईश्वर का आभास नहीं होता, किंतु जैसे जैसे व्यक्ति आध्यात्म के मार्ग पर प्रगति करता है तो उसको ईश्वर का आभास होने लगता है। और ये जो आभास होता है उसके द्वारा उसकी भक्ति और बढ़ती चली जाती है, उसकी भक्ति में वृद्धि होती जाती है और वह ईश्वर के बारे में फिर और भी जानने का प्रयास करता है। तो जो अर्जुन के मनोभाव में हमें परिवर्तन दिख रहा है, ये वही परिवर्तन है कि उसके भीतर अब श्री कृष्ण के प्रति भक्ति में वृद्धि हो चुकी है। श्री कृष्ण ने जो भी ज्ञान अर्जुन को प्रदान किया उससे अर्जुन का जो आत्मज्ञान है उसमें वृद्धि हुई, और जब अर्जुन के आत्मज्ञान में वृद्धि हुई तो अर्जुन अब श्री कृष्ण के बारे में और पूछ रहे हैं कि आप मुझे अपने ऐश्वर्य के बारे में और बताइए। तो यही बात आपको भी ध्यान में रखनी है कि यदि आपको इस समय पर ईश्वर का आभास नहीं होता है या आप ईश्वर को ठीक प्रकार से समझ नहीं पाते हैं तो इसका अर्थ ये नहीं है कि ईश्वर जो है वह नहीं है। इसका अर्थ केवल इतना है कि अभी आपने आध्यात्म के मार्ग पर उतनी प्रगति नहीं की कि आप ईश्वर के बारे में और गहराई से जान सकें। तो जैसे विज्ञान होता है, विज्ञान में भी हम इसी तर्क का उपयोग करते हैं जहां हम कहते हैं कि अच्छा कोई भी एक जो घटना है जो जो कि इस सृष्टि में होती है, यदि हम उसको समझा नहीं पाते हैं वैज्ञानिक रूप से तो हम यही कहते हैं कि ठीक है अभी हम इसको समझा नहीं पा रहे हैं, किंतु हम यदि इसमें शोध करेंगे और ज्ञान में अपनी वृद्धि करेंगे तो भविष्य में हम इस घटना को ठीक प्रकार से समझा पाएंगे। तो ठीक उसी प्रकार से आध्यात्म में भी यदि कुछ ऐसी बातें हैं आध्यात्म को लेकर जो कि अभी आपको समझ में नहीं आ रही हैं या आपको ऐसा लगता है कि ये केवल अंधविश्वास है, तो आप इसका अर्थ यही मानिए कि अभी आपका जो ज्ञान है आध्यात्म का वो इतना बड़ा <clears throat> बड़ा नहीं है कि आप उस विषय को समझ सकें, किंतु अन्य महापुरुष हैं जो कि इस विषय को ठीक प्रकार से समझते हैं। तो यदि उनको इसका आभास हो रहा है, यदि गुरु को ये समझ में आता है कि कैसे हो रहा है, तो एक जिस प्रकार से एक विज्ञान का छात्र जो होता है वह अपने गुरु के ज्ञान पर विश्वास करके आगे बढ़ता है, ठीक उसी प्रकार से जो आध्यात्म का छात्र होता है वह भी अपने गुरु के ज्ञान के विश्वास पर आगे बढ़ता है और जैसे जैसे वो आगे बढ़ेगा तो उसको ज्ञान प्राप्त होता जाएगा। अच्छा, इसके बारे में आप अन्य संप्रदायों में भी देख सकते हैं, जैसे बाइबल में आप देखेंगे तो वहाँ पर भी आप देखिए कि जीसस कहते हैं कि प्रश्न पूछो उनके उत्तर आपको मिलेंगे। तो ठीक यही जो बात है वही यहाँ पर भी लागू हो रही है कि अर्जुन ने प्रश्न किए और उनको उनके उत्तर मिले, और जब उनको उनके उत्तर मिले तो उनकी भक्ति बढ़ती चली गई। तो जैसे जैसे व्यक्ति की भक्ति में वृद्धि होती है, उसको और नए नए उत्तर मिलते जाते हैं अपने प्रश्नों को लेकर के। केवल भाव यही है कि व्यक्ति के मन में एक श्रद्धा का भाव होना चाहिए और एक विश्वास होना चाहिए कि ये जो शिक्षाएं हैं इनसे मेरे जीवन में कुछ कल्याणकारी होगा, ये मेरे जीवन के स्तर को, ये मेरे जीवन के स्तर में वृद्धि करेगा, इस प्रकार का एक विश्वास होना चाहिए। ठीक जैसे अन्य ज्ञानों के बारे में भी हमारे मन में यही होता है कि हाँ ठीक है, हम इस ज्ञान को जब आगे सीख लेंगे तो इससे कुछ अच्छा होगा। तो ठीक उसी प्रकार से आध्यात्म में भी आपके मन में वो एक भावना होनी चाहिए कि ये जो यहाँ पे मुझे सिखाया जा रहा है, इसको सिखाने से मेरा कल्याण होगा और जगत का कल्याण होगा। तो समस्या यही होती है कि लोगों के मन में इस प्रकार का जो सम्मान है वो आध्यात्म के ज्ञान के लिए नहीं होता, क्योंकि इसका जो इसका जो प्रभाव होता है वह आपको स्पष्ट नहीं दिखता। ऐसा नहीं होता कि आपके धन में वृद्धि हो जाती है, आपकी शक्ति में वृद्धि हो जाती है या आपके प्रतिष्ठा में वृद्धि हो जाती है। वैसे होती है उसको लेकर के, किंतु स्पष्ट नहीं दिखता है, ऐसा प्रक्रिया होते हुए नहीं दिखती। जैसे आप यदि विज्ञान में देखें तो आप यही देखेंगे कि यदि आप जोर से किसी गेंद को फेंकते हैं तो वो उछलेगी और उछल के जाएगी, तो वो आपको स्पष्ट दिखता है। किंतु अध्यात्म के मार्ग पर व्यक्ति का जीवन कल्याणकारी कैसे होता है ये आपको स्पष्ट नहीं दिखता, क्योंकि वह उस व्यक्ति के मन में हो रहा है। आपको बाहर से केवल इतना दिखता है कि व्यक्ति शांत होता जाता है और व्यक्ति प्रसन्न होता जाता है, किंतु वो जो प्रक्रिया हो रही होती है वो आपको दिखती नहीं है। इस कारण से लोगों के मन में एक संशय बना रहता है। किंतु यदि उस संशय से ऊपर उठ करके व्यक्ति भक्ति के मार्ग का अनुसरण करे तो जिस प्रकार से गुरु होते हैं जो कि प्राप्त करते हैं उस प्रसन्नता को और उस संतुष्टि को, तो हर व्यक्ति उसको प्राप्त कर सकता है और उसके मन में ईश्वर को और जानने की इच्छा भी बढ़ती जाएगी। क्योंकि जैसे व्यक्ति किसी भी विषय को लेकर के जब उसके प्रति उत्सुक होता है तो उसमें जानने के लिए उसकी जिज्ञासा और बढ़ती जाती है, मन में और कौतूहल उठता है कि मैं और जानूं और जानूं। ठीक उसी प्रकार से जब आपके मन में भक्ति बढ़ती है और आप ईश्वर की ओर वृद्धि करने लगते हैं तो आपके मन में तब जो है और कौतूहल उठता है कि मैं ईश्वर के बारे में जानूं। और जैसे कि श्री कृष्ण कह चुके हैं और हम भी इस बात को समझ सकते हैं कि इस संसार में जो परम गति है वह श्री कृष्ण की प्राप्ति ही है। तो जब व्यक्ति के मन में भक्ति बढ़ती है और वो श्री कृष्ण के बारे में और ज़्यादा जानने का प्रयास करता है तो श्री कृष्ण ही वास्तव में उसके जीवन का केंद्र बन जाते हैं। और जब श्री कृष्ण उसके जीवन का केंद्र बन जाते हैं तो उससे अधिक प्रसन्नता तो और कुछ ला ही नहीं सकता। तो व्यक्ति श्री कृष्ण के बारे में ही सोचता रहता है, श्री कृष्ण का ही चिंतन करता रहता है, और वह तो प्रेम का अपार समुद्र है। तो वहाँ से जो प्रेम व्यक्ति को प्राप्त होता है उस प्रेम की तो तुलना किसी और प्रेम से की ही नहीं जा सकती। तो व्यक्ति परम गति को प्राप्त करता है, सब सर्वोच्च जो प्राप्त करने को है, प्राप्त करने योग्य है इस संसार में, उसको व्यक्ति प्राप्त करता है जब उसके मन में श्री कृष्ण के प्रति भक्ति भाव की वृद्धि होती है। तो इसलिए एक विश्वास के साथ में इस मार्ग की ओर अग्रसर होइए। इसका अर्थ ये नहीं है कि आपको दूसरे कुछ अपने जीवन के कार्य नहीं करने, आप अपने दूसरे जीवन के कार्य भी कीजिए जिस प्रकार से आपकी जो भी आपके कर्तव्य हैं उनको पूरा कीजिए, किंतु आध्यात्म को भी महत्व दीजिए, क्योंकि अंततः आध्यात्म ही है जो कि आपको परम गति तक लेके जाएगा, जो कि आपको वो बना देगा जो कि बनना आपको चाहिए। बाकी नीचे वीचे आप कुछ भी बन जाएं उसमें क्या रखा है, जो वास्तविक है तो वो तो यही है कि श्री कृष्ण के भाव को प्राप्त करना। तो यही यहाँ पर हमें देखने को मिलता है कि किस प्रकार से अर्जुन के मन में श्री कृष्ण के प्रति जो भक्ति है उसमें वृद्धि हो रही है, और वो इसी कारण से हो रही है क्योंकि श्री कृष्ण के इतने सारे संदेश जो हैं वह अर्जुन ने सीखे हैं, उनको अपने जीवन में उन्होंने लागू किया है, तो इसी कारण से वह इस मार्ग में और प्रगति करते जा रहे हैं। तो वही संदेश था इस श्लोक का। आशा करता हूँ कि मैंने इस श्लोक को आपको अच्छे से समझा दिया होगा। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। नमस्ते।